Hello everyone, welcome welcome back to our channel. और आज हम जानेंगे कि प्याज को साल भर के लिए कैसे स्टोर किया जा सकता है, इसका इजी तरीका क्या होगा। सबसे इजी आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपके साथ सारी बातें शेयर करूँगी जिससे आप प्याज को लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। सबसे पहले जब हम प्याज को ख़रीदने जाते हैं तो प्याज को किस तरीके से ख़रीदना चाहिए, कौन सी प्याज हमें छोड़नी चाहिए और कौन सी प्याज हमें ख़रीदनी चाहिए, तो उसके सिलेक्शन की बात आती है। तो, तो सबसे पहले हमें जो प्याज को नहीं ख़रीदना चाहिए वो है इस तरह की प्याज जिसमें छिलके उतरे हुए हों, वो प्याज हमें कभी भी नहीं ख़रीदनी चाहिए, चाहे वो प्याज कितनी भी सूखी क्यों ना हो। ये प्याज जिसके छिलके हमारे निकले हुए हैं वो प्याज हम नहीं खरीदेंगे। ख़रीदने वाली बात जब अगर आएगी तो इस तरीके की प्याज जो बंधी हुई होती है, बिल्कुल सूखी हुई, ये देख सकते हो आप दोनों तरफ से, इस तरीके से अगर सूखी प्याज और बिल्कुल बंधी हुई प्याज जिसका छिलका भी निकला हुआ नहीं है, वो इस तरह की प्याज को हम खरीदेंगे। तो सबसे पहली तरीका है कि हमें प्याज इस तरीके से ख़रीदनी चाहिए। दूसरा, अगर आपको प्याज तुरंत खाने के लिए सैलेड में चाहिए तो आप इस तरीके की मीठी प्याज, हल्के रंग की प्याज को आप चूज़ कर सकते हैं। ये प्याज खाने में मीठी होती है और अंदर से बिल्कुल कच्ची निकलती है, बिल्कुल सफ़ेद सी, तो बहुत अच्छी लगती है इस तरह की प्याज। और ये जो प्याज है ये आप देख रहे हो जिसमें ये ब्लैक फंगस लगा हुआ है, इस तरह की प्याज को आप कभी ना लें, ये पूरी प्याज को ख़राब कर देगा। तो इस तरह की प्याज को पहले कर कोशिश करें कि ऐसी प्याज को आप कभी भी ख़रीदें ना। अगर आपने ले भी ली है तो इस प्याज को इन सब के साथ आप ना रखें, ऐसी प्याज को तुरंत यहाँ से अलग कर दें, उसको साइड में कर दें। ये जो प्याज है ये दिखने में थोड़ी सी अजीब सी लगती है, ख़राब लगती है दिखने में, लेकिन ये पूरी सूखी हुई है, बंधी हुई प्याज है। इस तरह की प्याज को आप इजीली ख़रीद सकते हो और स्टोर भी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से रूट्स जो है बिल्कुल ड्राई हैं। तो यहाँ से अगर गीली होती है प्याज तब उस स्टेज पर हम प्याज को स्टोर नहीं कर सकते, क्योंकि अगर यहाँ से गीला रहेगा तो स्प्राउट्स निकलेंगे, स्प्राउट्स निकलेंगे तो वो अंदर से ख़राब हो जाएगी और खाने में अच्छी नहीं लगेगी। जब भी आपको स्प्राउटेड प्याज मिले तब आप उसको अवॉइड कीजिए और उसको अगर आप लेके आए हो तो आप तुरंत खा लीजिए। अगर प्याज को स्टोर की बात आती है तो यहाँ पर इस तरीके की प्याज जो बिल्कुल बंधी हुई है और बिल्कुल सूखी हुई प्याज है, और अगर आपको इस तरीके के दाग दिख भी जाते हैं तो कुछ नहीं है, ये सूखा ही छिलका है इसका। तो बस इस तरह की प्याज को आप ले सकते हो और लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की प्याज जो है बिल्कुल सूखी हुई है और बिल्कुल गोल प्याज है। बंधी हुई गोल प्याज को आप खरीदेंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ से सूखा हुआ हो और यहाँ से ये है, यहाँ से आप अगर ऐसा देखते हैं तो आप इसको स्टोर ना करें। अब बात आती है प्याज के स्टोरेज की, तो स्टोर प्याज को किस तरीके से किया जाए जिससे ये साल भर के लिए चल जाए। तो सबसे पहले हम जो ध्यान देने वाली बात है, इस छिलके को, ये जो निकला हुआ है इसको अवॉइड करेंगे, बंधी हुई प्याज को रखेंगे। और दूसरा, ये जो इस तरीके की जो प्याज है ड्राई हो, अगर ओवर ज़्यादा छिलके सूखे हुए ऊपर से खुद से निकल रहे हैं तो इनको निकाल देंगे और इस तरह की प्याज को फिर हम स्टोर करेंगे।
और स्टोर करने के लिए सबसे पहले जो गलती होती है हमारी, वो होती है आलूओं के साथ हम इसको रख देते हैं, जो कि आलू का नेचर जल्दी ख़राब होने का होता है और वो बहुत जल्दी अंकुरित हो जाता है, उसमें स्प्राउटेड निकल आते हैं, तो उसकी वजह से हम इसको नहीं रखेंगे। प्याज को सबसे पहले बहुत अच्छा बंधा हुआ रखेंगे। अगेन मैं वही बात रिपीट करूँगी कि बिल्कुल सूखी हुई प्याज हो, और प्याज के साथ अगर कुछ स्टोर करना भी चाहते हैं तो आप इसको लहसुन के साथ स्टोर कर सकते हैं। आप लहसुन को रखिए प्याज के साथ, कुछ नहीं होगा, दोनों एक जैसे नेचर के होते हैं, कितने भी टाइम तक ये दोनों साथ में रह सकते हैं। तो इसको प्याज के साथ आप इजीली आप स्टोर कर सकते हैं। अब ये आपकी मर्ज़ी है कि आप लहसुन और प्याज को अलग-अलग रखना चाहते हैं तो वो रख सकते हैं, वरना अगर आप इनको एक साथ स्टोर करना चाहते हैं तो एक साथ भी आप इजीली कर सकते हो, बहुत लंबे समय तक कर सकते हैं। याद रखिए, गलती से भी आलू को प्याज के साथ ना रखिए, अगर रखना ही है तो अलग-अलग रखिए। और दूसरी बात, प्याज को जब स्टोर करेंगे तो हम कोई भी जूट बैग जो हमारे होते हैं आप उसमें रखिए, ताकि वहाँ से एयर पास होती रहे। और प्याज को रखते समय कभी भी आप बिल्कुल किसी बंधी हुई या पॉलीथीन में कभी ना रखें। प्याज को हमेशा थोड़ी जहाँ से सनलाइट हल्की हल्की आती रहती हो, जहाँ बहुत ज़्यादा धूप आती हो वह कभी ना रखें। इस प्याज को हमेशा हल्की सी धूप आती रही किसी खिड़की के पास आप रख सकते हो और जूट बैग में आप डाल सकते हो जिसमें एयर पास होते हैं, या फिर कोई प्लास्टिक की बास्केट जिसमें छेद हो बहुत सारे, सारों चारों तरफ से हवा पास होती रहे, उस तरह की बास्केट में आप प्याज को रख सकते हो। नीचे न्यूज़पेपर रख कर आप इसे इजीली स्टोर कर सकते हैं। और एक तरीका जो सबसे आसान है कि जैसे गांव में लोग करते हैं कि पलंग के नीचे बिल्कुल कपड़ा बिछाकर लहसुन और प्याज को आप फैला देते हैं। इसके साथ लहसुन भी स्टोर हो जाता है और प्याज भी बहुत अच्छे से, क्योंकि धूप नहीं आती है और हवा पास होती रहती है और उससे लंबे समय तक हमारी जो है प्याज चल जाती है, जिससे ऐसा लगता है कि हमने अभी-अभी ही खरीदी हो। तो इस तरीके से प्याज को स्टोर कर सकते हैं। और आसान तरीका कि प्याज को कोई जालीदार बैग होते हैं, नेट बैग जो होते हैं, उसमें आप डालकर कहीं भी हैंग कर सकते हैं। साइड में किसी खिड़की के पास जहाँ से हल्की हल्की हवा आती हो, हल्की हल्की धूप आती हो, बहुत ज़्यादा सनलाइट ना आती हो, उधर ना रखें। हल्की हल्की हवा में, हल्की हल्की धूप में प्याज को स्टोर कर सकते हैं। बात आती है जब यूज़ करने की, तो सबसे जो बड़े साइज़ की प्याज होती है हम सबसे पहले उनको यूज़ करेंगे, उसके बाद में मीडियम साइज़ की, और बाद में जो छोटी छोटी प्याज, जो क्यूट क्यूट सी जो प्याज बचती है ना, आप उनको यूज़ कीजिए। इस तरीके से प्याज जो है आपकी लंबे समय तक चलती रहेंगी और आप इसके साल भर मज़े ले सकते हैं। बस इसी उम्मीद के साथ ये वीडियो आपको कुछ हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट।